हाई आपके साथ शेयर कर रही हूं एक ऐसा लिप मास्क जो कि आपके काले फते होतों को नाचरली पिंक बनाएगा गुलाबी बनाएगा कि समझ आ गए हैं और समझ में होटों का फटना होटों का काला होना एक कामन सी प्राप्लू है संडेमज की वज़े से और अपनी शरीर को अपनी बॉडी को पुरी तरीके से हाइड्रेटेड ना रखने की वज़े से लिप्स काले और चाब्ड हो ही जाते हैं यह लिप मास्क आपके काले फटे होटो को गुलाबी और बेवी सॉफ्ट बनाएगा मार्केट से अगर आप लिप मास्क खरीदने चाहते हैं तो चार पांसों से कम नहीं मिरता है नेकिन यह लिप मास्क आप घर पर ही बना सकते हैं इसे बनाना बहुत ही सिंपल है और साथ ही साथ ज्याद थोड़ी से रोज पेटल्स यानि की गुलाब की पंखुडियां मैं यहां पर ड्राइड रोज पेटल्स यूज़ कर रही हूं विकूस मुझे फ्रेश नहीं मिली तो आपके पास फ्रेश रोज पेटल्स अगर अवेलेबल है तो आप उने यूज़ कर सकते हैं सेकिन इंग चारो चीज़ों को आपने मिक्सी के जार में डाल देना है और इनको पीस लेना है पीस करके इस तरीके से पेस्ट आपको मिल जाएगा इसे आपको चान लेना है ताकि इन चारो चीज़ों का जूस एक्स्ट्रैक्ट हो सके तो यह चानने के बाद आप इस जूस के तीन ग्लीसरीन, एक चममच शहद और एक चममच अलोविरा जेल तो इस तरीके से इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजे और ये आपका लिप मास्क तयार हो गया ये लिप मास्क 15-20 दिन तक फ्रिज में रखेंगे तो खराब नहीं होगा ये लिप मास्क आपको रात को सोत समय लगाना है आपको क्या करना एक कॉटन बॉल लेनी है और उसको इस लिप मास्क में डिप करना है और इस तरीके से अपने लिप्स पर कॉटन बॉल से मसाज करनी है तीन से चार मिनट के लिए इस तरीके से आप मसाज कीजिए और फिर सो जाएए सुबा उठेंगे तो आ और टाइम में आप ये लिप मास घर पर बना सकते हैं और अपने लिप्स की कुपसूरती को बढ़ा सकते हैं लिप्स को पिंक बना सकते हैं मुलायम बना सकते हैं तो कैसा लगा ये वीडियो जरूर कमेंच करके मुझे बताएगे और प्लीज नीचे थामसब का बचन है उसे दबा दीजेगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ सोचल मीडिया पर वाट्स अ फेस्बूटर पर जुटर शेयर करें मुझे आपके सपोर्ट की बहुत बहुत सुरूरत है और आपने अभी तक तो मेरा चानल सब्सक्राइब कर लिया होगा क्या नहीं किया है तो पास ही में एक घंटी का बटन है उसे दबाना भी बिल्कुल मत भूलेगा तो मैं आप से मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ तब तक के लिए थे गुद केर अफ यूरसेल्फ बबाई झाँ झाँ झाँ